देखिए नेक्स्ट टॉपिक आता है Center Of Mass. अब नया टॉपिक है Center Of Mass. हम जो भी पढ़ रहे हैं 11th में हमने सब कुछ पढ़ा है, केवल बस ये है थोड़ी सी थ्योरी यहाँ पर आपको ज़्यादा लिखनी पड़ेगी। जैसे ऐसे आता है ना कि अब ऐसे अगर एक वर्ड पे किसी टॉपिक पे आएगा तो अब सिक्स क्लास से बताया जाएगा कि भाई सौ एक पेज लिखो, और कोई इंटरमीडिएट और ग्रेजुएशन करेगा तो उसी टॉपिक पे उसको बहुत सारे पेज लिखने पड़ेंगे, उतने अंतर है। Center Of Mass क्या होता है आप जानते हैं, दो तरीके से इस डेफिनेशन को हम डिफाइन करेंगे। एक तो मास से डिफाइन करेंगे, एक स्पीड से डिफाइन करेंगे, ठीक है। तो Center Of Mass डेफिनेशन से लग रहा है कि भाई, इस वर्ड से लग रहा है कि पूरी बॉडी का मास जिस पॉइंट पर assume to be concentrated, concentrate माना जाता है, उसको हम Center Of Mass कहते हैं। तो जरा इसकी डेफिनेशन लिखिए, Center Of Mass. अब जरा एक सेकंड, एक तो हम बात करेंगे बॉडी की या पार्टिकल की बात करेंगे, ठीक है। एक बात करेंगे पार्टिकल की, बॉडी ना कहिए पार्टिकल कहिए, और एक बात करेंगे सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स की, सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स, ठीक है। तो यहाँ पर बात होगी सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स की। सिस्टम ऑफ पार्टिकल का मतलब क्या होता है, हम कोई बॉडी को एक नहीं मानेंगे, हम कहेंगे बहुत सारे इसके अंदर पार्टिकल्स हैं, नहीं समझे। तो ये सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स है। और जैसे हम चल रहे हैं या हमारा अपना मास है, तो हमारी नाक का भी मास है, हमारी आँख का मास है, हम अपनी बॉडी के बहुत सारे पार्ट्स को मान लें पार्टिकल्स हैं, और उन सबसे मिलके हमारी बॉडी बनी है। तो उसका जो सेंटर है <clears throat> उसको हम कहेंगे Center Of Mass, ठीक है। तो लिखिए the <clears throat> centre of mass of system of particles. Body का मतलब ही सिस्टम ऑफ पार्टिकल होता है, पार्टिकल अलग हुआ, बॉडी का मतलब बहुत सारी पार्टिकल से मिलकर के बना है। Centre of mass of the system of particles और a body is a point, is a point at which, at which the entire mass of the system, the entire mass of the system <clears throat> is supposed to be concentrated, is supposed to be concentrated, supposed to be concentrated. हमने कहा supposed to be concentrated, हाँ नहीं वो हम आप सही लिख रहे हो, मैं इस वर्ड को जोड़ दे रहा हूँ, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ भाई, जैसे हम हैं, हमारी बॉडी का जो Center Of Mass होता है कहाँ पर एक्ट करता है, अगर यूनिफॉर्म बॉडी की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, हमारी ये नाभि पे करता है, ठीक है भाई, ह्यूमन बॉडी का जो नाभि का मतलब सेंटर, ये सेंटर है बॉडी का, ठीक है। दो तरीके सेंटर कहा जाता है, क्योंकि कहा जाता है पूरी बॉडी का जो नर्वस सिस्टम होता है ना पूरा, उसको सब यहाँ से जुड़ी हुई है। जब हम पेट में होते हैं तो यहीं से तो खाना सप्लाई होता है, इसका मतलब हर चीज़ यहीं से जुड़ी हुई है। आपने देखा होगा आयुर्वेद में कहता है कि यहाँ ये वाला तेल डालो तो गोरे हो जाओगे, लोग तेल डालते भी लेकिन होते नहीं, नहीं मतलब ये Center Of Mass होता है। अब बताइए, हम मान लें साठ किलो के हैं जो कि हैं, आप हमारा मास यहाँ हाइट कर रहा है, आप इतना काट दो तलवार लेकर के और इतना जाके तौलाओ चक्की पे जाके साठ किलो होगा? नहीं होगा ना भाई। इसका मतलब क्या हुआ भाई, अगर हम हैं और हमारा जो Center Of Mass है, आप कह रहे हो भाई ये Center Of Mass यहाँ पर आपकी बॉडी क्या है, तो क्या ये वाला पार्ट अगर काट के हम चक्की पे तौलाएँगे तो क्या साठ किलो का निकलेगा? तो, तो झूठ बोल रहे हैं हम। ये कहा जाता है कि पूरा मास यहाँ एक्ट कर रहा है, अगर इसको बैलेंस बनाए तो यहाँ पर बैलेंस हो जाएगा, ठीक है, तो इसलिए सपोज टू बी कहा गया, ठीक है। अगर मोशन के बारे में बात करें तो हम कहेंगे बॉडी मूव कर रही है, तो क्या मूव कर रहा है बॉडी का? हम मूव कर रहे हैं, ट्रांसलेटरी मोशन के बारे में बात कर रहे हैं ना, ट्रांसलेटरी मोशन मतलब लीनियर मोशन, वो मूव कर रही तो हमारी नाक भी करी, आँख भी करी, हमारी बॉडी का हर पार्ट कर रहा है। लेकिन हम मूव की बात करेंगे तो हम Center Of Mass की बात करेंगे कि Center Of Mass मूव कर रहा है, ठीक है। तो पैराग्राफ चेंज करके थोड़ा मोशन के बारे में लिख लीजिएगा। The centre of mass may be defined, यानी जब हम मोशन ऑफ द बॉडी की बात करते हैं तो यानी कि हम उसका क्या मूव कराते हैं, हम उसके Center Of Mass के मोशन के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। The centre of mass may be defined as the point, as the point which may describe, which may describe the translatory motion of the body, the translatory motion of the body. अच्छा ये बताइए, एक वर्ड यहाँ पर हमने यूज किया ट्रांसलेटरी मोशन, ट्रांसलेटरी मोशन और लीनियर मोशन दोनों में अंतर क्या है? हमने इलेवेंथ क्लास से पढ़ते आ रहे हैं, एक लीनियर मोशन वर्ड यूज होता है, एक ट्रांसलेटरी मोशन यूज होता है, <clears throat> पढ़ा है ना। एक सर्कुलर मोशन यूज होता है, एक रोटेशनल मोशन होता है, दोनों में अंतर क्या है? का मतलब वही हो रहा है, और रोटेशन वही मतलब हो रहा है, <clears throat> और ट्रांसलेटरी का मतलब वही होता है सीधी रेखा में, और लीनियर का मतलब वही होता है। भी जब एक ही मतलब होता है तो अंग्रेजी दो का है की है। अरे बोले ज़्यादा वर्ड आ गए अंग्रेजी में तो दे दिया, क्योंकि इंग्लिश में अगर एक शब्द के दो वर्ड हैं उनका मतलब अलग अलग होता है। <clears throat> क्या होता है, पढ़ाया गया होगा ना इलेवेंथ में, इतने अंदर तक मास्टर जाता नहीं।
मोशन मतलब
और सर्कुलर मतलब रोटेट। आप सुनिए ध्यान से, जब हम एक पार्टिकल को लेते हैं और उसको एक स्ट्रेट लाइन में मूव कराते हैं तो उसको कहते हैं लीनियर मोशन। और हम जब सिस्टम ऑफ पार्टिकल लेंगे, पूरी बॉडी लेंगे और उसको रोटेट कराएँगे तो उसको कहेंगे ट्रांसलेशनल मोशन। नहीं समझे? ट्रांसलेशनल मोशन में पूरा सिस्टम रोटेट, पूरा सिस्टम चलता है, <clears throat> ठीक है, और चलेगा सेम डिस्टेंस। जैसे मान लिया ये वाला पार्टिकल यहाँ है, ये वाला पार्टिकल यहाँ है, और ये बॉडी मूव करके यहाँ पहुँच गई, ठीक है। तो अगर इस पार्टिकल ने दो मीटर डिस्टेंस कवर की तो ये पार्टिकल भी दो मीटर डिस्टेंस कवर कर रहा है, ठीक है। जैसे हम चल रहे हैं, मान लिया हम दो मीटर चले, तो हमारी इसमें जो भी मेरी पोजीशन है, अब सिंपल सी बात है, मेरी नाक कहीं है, मेरी चोटी जबकि है नहीं, मान लेते हैं कहीं है, लेकिन अगर हम दो मीटर चलेंगे तो हमारी नाक भी उधर ही चलेगी दो मीटर, हमारी चोटी भी चलेगी दो मीटर। लेकिन केवल नाक को कंसिडर करेंगे तो कौन सा मोशन होगा? लीनियर मोशन। पूरी बॉडी को करेंगे तो ट्रांसलेशनल मोशन, सॉरी, ठीक है, ट्रांसलेशनल मोशन। उसी प्रकार से जब एक पार्टिकल घूमता है किसी सर्कुलर पाथ में तो उसको सर्कुलर मोशन कहते हैं, और जब पूरी बॉडी घूमती है तो उसको हम रोटेशनल मोशन कहते हैं। भाई सिंपल सी बात है, अगर कोई बॉडी रोटेट करे, मान ये बॉडी है, ठीक है, इसमें बहुत सारे पार्टिकल्स हैं और ये इसका,
जब पार्ट लेके जाएगा तो सर्कुलर होगा, पूरे ग्रुप लेके जाएगा
हाँ हाँ तो ट्रांसलेट तो वो रोटेशनल होता है। भाई देखो, अगर इसके चारों ओर बॉडी घूम रही है तो ये वाला पार्टिकल मान लें एक मीटर दूर है, तो ये हमेशा एक मीटर दूर ही रहना है, तो ये पार्टिकल सर्कुलर मोशन कर रहा है। ये पार्टिकल इसे डेढ़ मीटर दूर है तो हमेशा इसे डेढ़ मीटर ही दूर रहेगा, <clears throat> तो ये सर्कुलर कर रहा है।
वो तो सब
हैं, सब करेंगे सर्कुलर, इससे सब सब दू, सेम दूर पर रहेंगे। अगर ये वाला पार्टिकल है तो ये इतनी दूर रहेगा और हमेशा इतनी दूर रहेगा ये। तो इंडिविजुअल पार्टिकल सर्कुलर मोशन कर रहे हैं, लेकिन पूरी बॉडी रोटेशनल मोशन कर रही है। अब ये छोटी छोटी बातें हैं जो हमको एलेवेंथ में जनरली नहीं बताई जाती, जरूरत नहीं पड़ती, टीचर ने कहा ठीक, कोई दिक्कत नहीं। तो ये तो हो गया। अभी Center Of Mass होता क्या है, जहाँ पर पूरी बॉडी का मोशन, मोशन माना जाए कि पूरी बॉडी का ये पॉइंट मोशन में है, ठीक है। अब इसकी पोजीशन कैसे निकाली जाएगी, तो लिखिए position of centre of mass, position of centre of mass. <clears throat> देखिए इसको कहीं कहीं पर equation of centre of mass भी कहा जाता है, इसको कहीं कहीं पर equation of centre of mass भी कहते हैं। देखिए पोजीशन कैसे निकालते हैं, सावधान। हमने कहा ये एक पार्टिकल है, ठीक है, और इसके बहुत, सॉरी ये एक बॉडी है और इसके बहुत सारे पार्टिकल्स होंगे, ये M one, M two, M three, M four, इस प्रकार से, ठीक है। मतलब ये बॉडी है और it is having the particles of mass M one, M two, M three, M four up to M N. थोड़ी कहानी लिख लीजिएगा। <clears throat> Let a system of n particles, <clears throat> let a system of n particles having the masses m1, m2, m3 up to mn, m1, m2, m3 up to mn.
with position vector, with position vector R one, R two, R three up to R N. भाई पोजीशन वेक्टर के लिए हमने पढ़ा है कि हमको एक ओरिजिन चाहिए ना। अगर आपको लखनऊ की पोजीशन बताना है तो you have to decide the origin कि कहाँ से आप बता रहे हो। तो आप कहेंगे फलां सिटी से हम बता रहे हैं, साठ किलोमीटर है, तो जहाँ से बता रहे हो वो आपका ओरिजिन होगा, ठीक है। और यहाँ पर एक ये Center of Mass मान लेते हैं, और Center of Mass बोले तो यानी यहाँ पर पूरा मास यहाँ पर कॉन्सेंट्रेट है, ठीक है। तो इसकी पोजीशन वेक्टर हमने क्या मान लिया, आर सी एम। मैं कुछ इंडिकेट करेंगे ना, and R C M is the position vector of centre of mass. R C M is the position vector of centre of mass. तो आर सी एम निकाला कैसे जाए, तो देखिए क्या तरीका होता है। R C M is equal to, होता क्या है, जितने मासेज है ना इन सबका हम मोमेंट ले लेते हैं। अब मोमेंट क्या होता है, देखिए आपने टॉर्क पढ़ा तो पढ़ा मोमेंट ऑफ द फोर्स। जब मोमेंट ऑफ द फोर्स आप लेते हैं तो फोर्स का मल्टीप्लाई करते हैं पोजीशन वेक्टर से, है ना, जिस पॉइंट के रिस्पेक्ट में आपको लेना है मोमेंट। फिर आपको एंगुलर मोमेंटम पढ़ाया गया तो वहाँ कहा गया moment of the linear momentum, तो हम लीनियर मोमेंटम का आर से मल्टीप्लाई करते हैं। तो हम कह रहे हैं मोमेंट ऑफ द मास, तो यानी कि हम मास का मल्टीप्लाई करेंगे पोजीशन वेक्टर से, ठीक है। तो ये होगा M one multiplied by its position vector plus M two multiplied by its position vector up to M N R N upon total mass, M one plus M two plus M three up to M N. समझ में आई बात नहीं है, ये याद करिएगा, ठीक है। अब जरा इसका एक कॉन्सेप्ट है, अभी हम बता रहे हैं, उसका यूज यहाँ किया नहीं गया है। और आप जानते हैं इस प्रकार की चीज़ को सिग्मा से रिप्रेजेंट करते हैं, सिग्मा एम आई आर आई ये लिखते हैं ना। और आई की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक वेरी कर रही है, वन से लेकर के एन तक। पहले आई को वन लिखेंगे तो आएगा एम वन आर वन, ये सिग्मा प्लस के लिए लगता है, फिर प्लस लगाएँगे, फिर आई को टू लिखेंगे, एम टू आर टू, इस प्रकार से। और अपान सिग्मा, आप केवल सिग्मा एम आई कर सकते हो, अंडरस्टूड है आई की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक है, सिग्मा लगाए चाहे ना लगाए। अच्छा, इसका मतलब टोटल मास होता है, तो ये फॉर्मूला बन गया सिग्मा एम आई आर आई, यहाँ आप लिखिए चाहे ना लिखिए, अपान टोटल मास। तो ये आर सी एम का फार्मूला होता है, ठीक है, Center of Mass का, ये वेक्टर क्वांटिटी है।
अच्छा, आप दूरी कहाँ से ले रहे हैं? ओ से ले रहे हैं ना। अगर ये पॉइंट यहाँ पर ही आ जाए, origin is at the center of mass, तो आरसीएम क्या हो जाएगा? जीरो। भाई Center of Mass की पोजीशन वेक्टर कहाँ से ले रहे हो? ओ से ले रहे हो ना। और अगर ये ओ पॉइंट खिसक के यहीं हो, यहीं से दूरी आप नापना शुरू करें, फिर जनरली आप क्या करते थे, इंटर में जब न्यूमेरिकल लगाते थे तो ये मास एम वन है, ये मास एम टू है और ये Center of Mass है, यहीं से दूरी इसकी आर टू लेते थे, इसकी आर वन लेते थे, दूरी आप यहीं से लेते थे, इसीलिए M one R one is equal to M two R two आपने कर दिया, यही किया ना। तो अगर एक स्पेशल केस हम लेके चले, ये नोट कर लिया ना, देखिए आप कह रहे हैं कि अगर आप दूरी जो आप सभी मासेस की या Center of Mass की आप पोजीशन कहाँ से ले रहे हैं, ओ से, अगर ओ यहीं पर आ जाए तो आरसीएम की वैल्यू कितनी हो जाएगी? जीरो। तो एक नोट करके लिख लीजिएगा, if the position, if the origin, origin लिखिए, if the origin is at the center of mass, is at the center of mass, ये क्वेश्चन वन डाल दीजिए इसको, center of mass, then RCM की वैल्यू कितनी हो जाएगी? जीरो। अब सिंपल सी बात है, आप जैसे ये Center of Mass है, यहाँ पर ले रहे हैं ना पोजीशन आप, तो यानी कि आप मासेस जितने होंगे वो आर वन आर टू यहाँ से ले लेंगे आप, लेकिन आरसीएम की वैल्यू कितनी हो जाएगी? जीरो। सो बाई क्वेश्चन वन इसको जीरो करो तो sigma M I R I की वैल्यू कितनी हो जाएगी? जीरो, यानी M one R one plus M two R two plus M N R N की वैल्यू जीरो आएगी। ठीक है, ये एम इंटू आर को हम क्या कहते हैं? मोमेंट ऑफ द मास। इसको क्या कहा जाता है? Moment of the mass. अभी हमने कहा ना कि अगर पोजीशन वेक्टर का मल्टीप्लाई फोर्स से कर देते हो तो आप कहते हो moment of the force. Position vector का मल्टीप्लाई लीनियर मोमेंटम से आपने किया तो आपने कहा moment of the linear momentum, उसको, उसका नाम दिया आपने एंगुलर मोमेंटम। तो नीचे डेफिनेशन लिख लो, हेंस, या हेंस नहीं सॉरी, दस, दस the sum of the moments of the masses, thus the sum of the moments of the masses of the system about the center of mass is zero. About the center of mass is zero. Center of mass के अलॉन्ग इसका मोमेंटम जीरो होता है।
अब मान लिया ये जो आपने लिया है ना, ये इसके कोऑर्डिनेट दिए होते, मान लिया ये X one Y one Z one होता, ठीक है, ये X two Y two Z two होता और ये आपका एक्स वाई जेड की टर्म में होता है। तो अगर कार्टेशियन फॉर्म में करेंगे तो कुछ नहीं करेंगे भाई, जब एक्स कोऑर्डिनेट लिखेंगे तो यहाँ एक्स कोऑर्डिनेट से मल्टीप्लाई कर देंगे, वाई कोऑर्डिनेट से वाई कर देंगे, तो लिखिए Cartesian component of centre of mass. Next होगा Cartesian component of centre of mass, मतलब पोजीशन वेक्टर की बजाय कोऑर्डिनेट पॉइंट के दिए हूँ, जो कि ज़्यादातर न्यूमेरिकल में होते हैं, ठीक है। मान लीजिए पॉइंट है, मास एम वन है, उसका कोऑर्डिनेट एक्स का टू कामा थ्री है, समझ गए आप, एक्स कोऑर्डिनेट टू है, वाई कोऑर्डिनेट थ्री है। तो अगर आपको ऐसे करना हो तो जब हम एक्स सी एम लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, M one X one plus M two X two up to M N X N upon total mass होता है, सबको प्लस कर दोगे तो कितना आएगा, कैपिटल एम लिख सकते हैं, ठीक है। इसको शॉर्ट में अगर लिखना चाहें तो sigma M I X I, आप I varying from one to N लिखें चाहे ना लिखें, वो अंडरस्टूड हो जाता है, ठीक है। अपान टोटल मास, इसको पूरा लिख दो, M one plus M two up to M N. इसी प्रकार से अगर वाई सी एम करना है, अभी वेक्टर क्वांटिटी नहीं होगी क्योंकि आपने कंपोनेंट फॉर्म में उसको ब्रेक कर दिया है, तो आ जाएगा M one Y one plus M two Y two up to M N Y N upon M one plus M two up to M N, तो आएगा sigma M I Y I upon total mass. उसी प्रकार से अगर आपको जेड कोऑर्डिनेट चाहिए, जेड सी एम, तो आएगा M one Z one plus M two Z two plus one plus M N Z N upon M one plus M two up to M N, तो आएगा sigma M I Z I upon total mass. ये कोऑर्डिनेट सिस्टम में आएगा। न्यूमेरिकल ज़्यादातर इसी पर बेस्ड होते हैं, क्योंकि हमको एक सिस्टम दे दिया, मान लिया जैसे एक सिस्टम दे दिया, उन्होंने कहा भाई ये टू, टू के जी का मास है, ये थ्री के जी का मास है, ये फोर के जी का मास है, ऐसे रखे हुए हैं। इसका कोऑर्डिनेट वन कामा थ्री है, इसका थ्री कामा टू है, इसका टू कामा वन है, तो Center Of Mass की पोजीशन बताइए। तो हमने यहाँ कहीं Center Of Mass मान लिया और हमने कहा इसका कोऑर्डिनेट एक्स बार वाई बार है। भाई आप चाहो तो एक्स बार वाई बार लिख दो, थोड़ा इंडिकेशन करने में आसानी रहेगी, ठीक है। तो एक्स बार क्या निकलेंगे, M one X one plus M two X two plus M three X three upon M one plus M two plus M three, ठीक है। अब जरा इसका कंसेप्ट समझिएगा, मतलब यहाँ पर दिया नहीं गया है लेकिन मैं बता रहा हूँ, जरा समझिएगा ये ऐसा क्यों किया गया। रब कर दें इसको।
देखिए हम इसको आर सी एम मान के चल रहे हैं, ये टोटल मास हो गया, ठीक है। अब लिखिए फिर बात करें। देखिए ऐसा फार्मूला दिया क्यों गया, एक थ्योरम हमने पढ़ी नहीं है, आप लोगों ने नहीं पढ़ी होगी। एक थ्योरम है वैरिग्नन थ्योरम। क्या है? वैरिग्नन थ्योरम। अब चूंकि बताया ना सिलेबस को हल्का करने के चक्कर में सब कुछ हटा दिया। वैरिग्नन थ्योरम, वैरिग्नन थ्योरम क्या कहती है? वैरिग्नन थ्योरम कहती है कि जैसे किसी बॉडी में आपने तीन चार फोर्स लगाए तो फोर्स की वजह से बॉडी मूव करेगी, रोटेट करेगी, कुछ भी कर सकती है, ठीक है। तो उस फोर्स का एक रिजल्टेंट होगा? नहीं होगा, नहीं होगा। अगर इस बॉडी पे दस फोर्स लगेंगे उसका रिजल्टेंट फोर्स होता होगा, तो रिजल्टेंट होगा। तो उन्होंने कहा अगर किसी पॉइंट के रेस्पेक्ट में आपको फोर्सेस का मोमेंट निकालना है तो आप रिजल्टेंट फोर्स का मोमेंट निकाल लो या अलग-अलग फोर्सेस के मोमेंट निकाल के प्लस कर दो, ठीक है। दोनों रिजल्ट कैसे होंगे? सेम होंगे। चाहे रिजल्टेंट का मोमेंट निकाल लो, रिजल्टेंट का, या अलग-अलग फोर्सेस के मोमेंट निकाल के प्लस कर दो, सेम होंगे। वही तो यहाँ हम कर रहे हैं। अगर हम m को इधर ले जाएं, अगर ये m हट के इधर आ जाए तो क्या ये टोटल मास का मोमेंट नहीं है? मोमेंट ऑफ द मास है ना, और ये अलग-अलग मासेस का मोमेंट है। तो यही तो आपसे कह रहा है, वैरिग्नन थ्योरम यही तो कहती है। तो लगभग लगभग उसी कंसेप्ट को यहाँ यूज किया जा रहा है, ठीक है। अब लिखिए centre of mass of a solid body, of a solid body. क्या लफड़ा है? सॉलिड बॉडी और, अ, सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स का मतलब क्या होता है? देखिए सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स में हम ये मान के चल रहे थे कि जो बॉडी थी ना उसमें बहुत सारे छोटे-छोटे ऐसे पार्टिकल्स थे, उनके अलग-अलग मासेस थे, उनका पोजीशन वेक्टर था, उसका निकालिए Center of Mass. अभी क्या हो गया कि बॉडी इतनी सॉलिड है कि उसके मासेस को हम अलग-अलग नहीं कर पा रहे कि एम वन मास का है, एम टू मास का है, एम थ्री मास का है, ठीक है। जैसे पेड़ा होता तो एक पेड़ा दो पेड़ा आपने खा लिया और बर्फी बनी हो तो, तो एक बर्फी दो बर्फी हो तो वो तो पूरा वो सॉलिड होती है ना। सॉलिड का मतलब मिक्स होते हैं ना पार्टिकल, तो सॉलिड में सब पार्टिकल मिक्स हो गए तो अब उनको अलग तो कर नहीं सकते, तो उसका Center of Mass कैसे निकालें? देखो वैसे तो Center of Mass निकालने का तरीका होता है जो कि आपके यहाँ, यहाँ ग्रेजुएशन में नहीं है, इंटर में भी नहीं बताया जाता है, जबकि आईआईटी वगैरह में आता है, तो वहाँ बताया जाता है कि आईआईटी के लिए, तो जो लोग जेई के लिए पढ़ाते हैं वो Center of Mass निकालना सिखाते हैं, ठीक है। तो होता क्या है, अगर ये एक सॉलिड बॉडी है, मैं एक छोटा सा एक रॉड लेता हूँ, ये सॉलिड बॉडी है, यानी इसके मासेस को अलग-अलग नहीं किया जा सकता है कि एम वन मास का ये टुकड़ा है, एम टू मास का ये टुकड़ा है, ये आर वन दूरी पर है, are to दूरी पर है। तो हम करते क्या है, ये हमारा ओरिजिन है मान लिया, यहाँ से हम निकाल रहे हैं, तो हम क्या करते हैं, इसे छोटे छोटे टुकड़े कर देते हैं। ये बहुत स्मॉल मास डेल्टा एम है, इसकी दूरी कुछ यहाँ से ले लिया, ठीक है, इसका मोमेंट निकाल लिया, फिर छोटा सा एक और मास अगला ले लिया, ठीक है, उसका मोमेंट निकाल लिया, और सबको उठा के क्या कर दिया, प्लस कर दिया। और प्लस करना मैथमेटिक्स की भाषा में इंटीग्रल कहलाता है, तो उसको इंटीग्रेट कर दिया। तो यहाँ पर हम करेंगे क्या तरीका, हमको वैल्यू निकालनी नहीं, केवल फार्मूला देना है, और फार्मूला देने के लिए सीखना है। देखो हम क्या करेंगे, ये एक सॉलिड बॉडी है, हम इसके बहुत सारे पार्ट कर देंगे, टुकड़े कर देंगे। मान लेंगे बहुत सारे टुकड़े में बटी हुई है, ये एक टुकड़ा है, ये एक टुकड़ा है, ये एक टुकड़ा है, ऐसे ऐसे बहुत सारे टुकड़े ऐसे ऐसे कर देंगे, ठीक है। और उसमें एक छोटा सा टुकड़ा हम कहेंगे इसका मास डेल्टा एम है, ठीक है। अब ये, हाँ ठीक है, और इस, ये किसी पॉइंट पर लोकेट होगा तो इसका कुछ कोऑर्डिनेट होगा, तो इसका कोऑर्डिनेट हम मान लेंगे कि X I Y I Z I इसका कोऑर्डिनेट है, आईथ नंबर का एक टुकड़ा है, और इसका हम Center Of Mass निकाल लेंगे, ठीक है। और ये Center Of Mass है, सॉरी क्या बोल रहा हूँ, इसका हम इसकी पोजीशन हम निकाल लेंगे, ठीक है, इसका एक्स एक्स निकाल लेंगे। ये Center Of Mass है, यहाँ टोटल मास एक्ट कर रहा है, ठीक है। तो थोड़ी कहानी लिखिएगा फिर बताएँ इसमें। लिखिए, consider a rigid body, let us consider, let us consider a rigid body having a number of two small particles, C T double O, बहुत सारे स्मॉल पार्टिकल्स से मिलकर के बना हुआ है। लेकिन हो ये रहा है कि ये डिस्ट्रीब्यूशन मास का इतना कंटिन्यूअस है कि हम इस पार्टिकल्स को अलग-अलग नहीं कर पा रहे हैं। Two small particles, it is having continuous distribution of mass, it is having a continuous distribution of mass. ये इस प्रकार की बॉडी है, ठीक है। अब हमने क्या किया, इसके एन टुकड़े कर लिए, इसको एन भागों में बांट दिया, और हमने कहा भी अलग-अलग मासेस हैं, इनका अलग-अलग ये मास है। तो लिखिए, <clears throat> it may be sub divided into n small elements, it is sub divided into n small elements.
और हमने इसका एक एलिमेंट आईथ एलिमेंट उठाया, ये वाला टुकड़ा, ठीक है। तो हमने मान लिया कि let mass of ith element, ith element हमने मान लिया डेल्टा एम आई, ये मान लिया। डेल्टा इसलिए कहा क्योंकि स्मॉल है, ठीक है। और इसका जो एंड इट्स पोजीशन या इट्स कोऑर्डिनेट, पोजीशन तो नहीं कह सकते क्योंकि आर हम ले नहीं रहे, इट्स कोऑर्डिनेट है एक्स आई, वाई आई और जेड आई, ठीक है। तो कहीं Center Of Mass होगा इस पूरी बॉडी का, और ये है C centre of mass and C is centre of mass. और इसका जो इट्स कोऑर्डिनेट आपने मान लिया, क्या माना, लगा वही रहेंगे जो आप पढ़ चुके हैं, ठीक, केवल बस थोड़ा सा इसको लिखने का तरीका अलग हो गया। तो इसका कोऑर्डिनेट क्या हमने माना, X C M, Y C M और जेड सी एम। तो एक्स सी एम की वैल्यू क्या हमने बताई, एक्स सी एम आपने क्या पढ़ा, इस छोटे से जो पार्ट है ना, जो ये आईथ पार्ट जो है ना, इसका मोमेंट क्या होगा, delta M I into X I, ये होगा ना। और अगर आपने सिग्मा लगा दिया तो पूरी बॉडी का हो गया, और upon sigma M I, delta M I, ये तो लिखेंगे आप। सिग्मा लगा दिया तो अपने आप इंटीग्रेट हो गया, ये मतलब वो सम निकल आया। इसी प्रकार से जब वाई सी एम निकालेंगे, ये क्वाडी वेक्टर में चढ़िएगा, तो क्या होगा, sigma delta M I into Y I upon sigma delta M I. इसी प्रकार से जेड सी एम निकालेंगे तो आएगा sigma delta M I Z I upon sigma delta M I. यहाँ तक पहुंचिए। अब देखिए ये जो हमने डिवाइड किया है ना, अगर अब इनफाइनाइट टुकड़े कर दें इसकी, तो ये टुकड़ा बहुत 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 स्मॉल हो जाएगा, और कैलकुलस में इसको डी से रिप्रेजेंट करते हैं, वेरी स्मॉल पार्ट को। तो ये कह रहे हैं कि अगर यहाँ पर एन टेंड्स टू इन्फिनिटी हो जाए तो इसी एक्स सी एम को हम क्या लिखेंगे, इंटीग्रल। सिग्मा का मतलब क्या होता है, integral M D X, sorry क्या लिख रहा हूँ, एक्स डी एम, क्योंकि मास डिवाइड कर रहे हो ना, अपान इंटीग्रल डी एम, ठीक है। इसी प्रकार से वाई को लिख दीजिए, इसी प्रकार से जेड को लिख दीजिए, और इसी फार्मूले से हम हर पार्टिकल का Center Of Mass निकालते हैं। इसी प्रकार से अगर वाई सी एम निकालेंगे तो आएगा integral Y D M upon integral D M. इसी प्रकार से जेड सी एम को निकालेंगे तो लिखेंगे integral Z D M upon integral D M. तो ये Center Of Mass का कंसेप्ट हुआ। नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे कि भाई मोशन कराएंगे इसको, कि अगर सेंटर बॉडी मूव कर रही है तो अलग-अलग पार्टिकल का मोमेंटम, Center Of Mass का मोमेंटम क्या होता है, इनकी वेलोसिटी क्या होती है, इनका एक्सेलरेशन क्या होता है, इन पे फोर्स क्या होता है, इनका मोमेंटम क्या होता है, पूरी इसकी खानदानी डिस्क्रिप्शन होगा, ठीक है।